नमस्कार, मेरा नाम कोपल हालन है और आप देख रहे हैं Sea Lord News. जानते हैं क्या है आज की ताज़ा खबरें। WHO ने दी चेतावनी, कहा भारत में कोविड-19 के मामले घटने के बावजूद कम नहीं खतरा। भारत में कोविड-19 के मामलों में गिरावट देखी जा रही है, जिसके बाद से लोगों को राहत मिली है, लेकिन माना जा रहा है कि देश में महामारी का जोखिम कम नहीं हुआ है। साउथ-ईस्ट एशिया में WHO की रीजनल डायरेक्टर पूनम सिंह ने शनिवार को खुद एक बयान में यह बात कही. एक्सपर्ट ने कहा कि देश में अब संक्रमण की रफ्तार कम करने, सेहत संबंधी उपायों को लागू करने और महामारी के खिलाफ वैक्सीनेशन अभियान को तेज करने की जरूरत है. WHO की यह प्रतिक्रिया केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के उस बयान के बाद आई है जिसमें सरकार ने कई जगहों पर मामले स्थिर होने का दावा किया है. टीम इंडिया के पूर्व बॉलिंग कोच भरत अरुण ने न्यूज9 लाइव के साथ एक इंटरव्यू में टेस्ट मैच का नेतृत्व करने वाले खिलाड़ी के लिए कही ये बात. उन्होंने कहा कि कप्तान कोई ऐसा शख्स होना चाहिए जो तर्कसंगत रूप से सोचे कि इस टीम को बेहतर बनाने के लिए क्या किया जा सकता है. उन्हें लगता है कि वे शख्स रोहित शर्मा हैं. एक युवा खिलाड़ी को कप्तान के रूप में तैयार करने वाली बात पर अरुण ने कहा कि चयनकर्ताओं को कप्तानी के लिए एक गेंदबाज के बजाय एक बल्लेबाज पर विचार करना चाहिए. जसप्रीत बुमराह को लेकर काफी अटकलें चल रही थी, खासतौर से जब से उन्हें दक्षिण अफ्रीका श्रृंखला के दौरान उप कप्तान के रूप में प्रमोट किया गया. यदि आप केएल राहुल, ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर को देखते हैं तो मुझे लगता है कि उनमें से सभी टीम का नेतृत्व करने के काबिल हैं, मगर यह सब इस बात पर निर्भर करेगा कि वो एक खास वक्त पर कैसा प्रदर्शन कर रहे हैं. बल्लेबाज को इसलिए पसंद करूंगा क्योंकि वह बिना ज्यादा आराम किए तीनों फॉर्मेट में खेल सकता है. कोविड केसेस में कमी आने के बाद किन राज्यों ने खोले स्कूल और कहां अभी भी जारी है ऑनलाइन क्लासेस, जानिए विस्तार में. कोविड केसेस में कुछ कमी आने के बाद देश भर में कई राज्यों ने स्कूल को फिर से खोल दिया है, तो कई जगहों पर अभी भी ऑनलाइन क्लासेस ही चल रही हैं. यूपी में 6 फरवरी तक स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए हैं. दिल्ली में पेरेंट्स और टीचर्स के असंतोष जाहिर करने के बावजूद अभी स्कूल नहीं खोले हैं और यहाँ भी ऑनलाइन क्लासेस ही चल रही हैं. महाराष्ट्र में स्कूलों को बंद कर दिया गया है, लेकिन हाल ही में डिप्टी सीएम ने घोषणा की है कि पुणे के स्कूल 1 फरवरी से खुलेंगे. आज उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर भाजपा की ये पहली वर्चुअल रैली है. उत्तर प्रदेश विधानसभा 2022 चुनाव के मद्देनजर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल चुनावी रैली को संबोधित किया. मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आगरा से, उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा लखनऊ से, जबकि केशव प्रसाद मैनपुरी से वर्चुअल रैली में जुड़े हैं. पीएम मोदी ने रैली के दौरान विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि यूपी में 5 साल पहले व्यापारियों को तबाह कर दिया था, बेटी घर से निकलने में कतराती थी, अपराधी सरेआम घूमते थे, जब यूपी दंगे की आग में जल रहा था, तब सपा सरकार उत्साह मनाती थी। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आगामी विधानसभा चुनाव के लिए मैनपुरी की करहल क्षेत्र से अपना नामांकन दाखिल किया। अखिलेश ने कहा, ये नॉमिनेशन एक मिशन है क्योंकि यूपी का ये चुनाव प्रदेश और देश की अगली सदी का इतिहास लिखेगा। अखिलेश यादव पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। वर्तमान में वो आजमगढ़ से सांसद हैं। बीजेपी ने अभी तक अखिलेश के खिलाफ अपने उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया है। धन्यवाद।